नमस्कार, आप सभी का स्वागत है my green garden YouTube channel में। आज हम चांदनी प्लांट में air layering करेंगे। चांदनी प्लांट को कई नामों से जाना जाता है, जूही प्लांट, रात की रानी आदि नामों से इसे जाना जाता है। आज हम इसी प्लांट की air layering करेंगे और जानेंगे air layering किस मौसम में की जाती है और किस तरह के पौधे में की जाती है, पूरी जानकारी लेंगे। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। तो यहाँ पर एक डाल का हम चुनाव कर लिए हैं जिसमें हमें air layering करनी है। अब इसकी जो डाल में जहाँ पर हमें air layering करनी है वहाँ पर अगर आसपास स्टार डाले रहें, पतली पतली जो रहती हैं आप उसको हटा लीजिए। वैसे इस ब्रांच में कोई भी पतली डाले नहीं है तो हमें दिक्कत नहीं हो रही है air layering करने में। अब एक कोई शार्प में चाकू लेना या फिर ब्लेड की मदद से हम इसको कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ पर ऊपरी वाली छाल हमें ब्लेड से या चाकू से हटानी है। तो पहले एक राउंड करके हमें इसकी इस तरह से कट करना है। ऐसे कट करना है कि ऊपर की सिर्फ इसकी जो छाल होती है इसी को कटे और बीच की हमें जो हार्ड वाला पार्ट होता है, ब्रांच होती है, नहीं कटना है। तो एक इंच जगह छोड़कर फिर नीचे से कर देंगे। फिर बीच से एक चीरा लगाकर इसकी स्किन को हमें हटाना है, यानी कि लगभग दो से डेढ़ इंच की जगह में इसकी स्किन को हमें हटा देना है। तो यहाँ पर हम चाकू की मदद से इस तरह से इसकी स्किन को हटा दिए हैं। अब यहाँ पर हमें लेना है मॉस ग्रास। मॉस ग्रास को पानी में हमें भिगो के रख देना है एक से दो मिनट के लिए। अब एलोवेरा लेंगे। एलोवेरा को हमें इस तरह से कट कर लेना है ताकि इसको हम अच्छी तरह से लगा देंगे। Aloe vera natural rooting hormones का बहुत ही अच्छा काम करता है। इसको लगाने से रूट बहुत जल्दी से आती है और इसमें फंगस नहीं लगते हैं। आप चाहें तो हनी को लगा सकते हैं या सिनेमन पाउडर लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास जो मार्केट से रूटिंग हार्मोन्स आता है उसको भी लगा सकते हैं। नहीं है तो आप नेचुरल रूटिंग हार्मोन्स का प्रयोग कर सकते हैं air layering करने में। अभी जो मॉस ग्रास है ये भीग चुकी है। इसमें जो एक्स्ट्रा वाटर रहे हल्का से इसको हमें दबा के निकाल देना है। सिर्फ इसमें नमी हमें चाहिए, पानी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। अब इसको अच्छी तरह से हमें लपेट देना है। फिर इसमें हम पॉलीथीन से इसको कवर करेंगे, लपेट कर बांध देंगे। अगर आपके पास मॉस ग्रास नहीं है तो आप कोकोपीट में मिट्टी को मिक्स करके अच्छे से गूंथ लें आटे की तरह से, फिर उसको लगा देंगे। तो जो सॉइल और कोकोपीट को अगर आप लगा रहे हैं तो बिल्कुल इसी तरह से लगाना है। तो यहाँ पर अब एक पॉलीथीन हम लिए हैं जिसको अच्छे से हमें कवर करके लपेट देना है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं किस तरह से इस पॉलीथीन से हम इसको कवर कर दिए हैं। इस तरह से कवर करना है कि जो अंदर का मॉइस्चर है ये ना निकल पाए। तो इसको आप पॉलीथीन लपेटते समय इस बात का ध्यान रखें कि कहीं पर खुला ना रहे। अब नीचे से हम एक कोई भी रस्सी लेंगे, पतली सी, इस तरह से बांध देंगे। आप कोई भी रस्सी या फिर मोटा वाला जो धागा आता है उससे भी बांध सकते हैं। अब ऊपर से भी इसको हम अच्छे से बांध दिए हैं। अब इसको छोड़ देंगे, बीच-बीच में इसको चेक करते रहेंगे इसमें रूट आ रही है कि नहीं, कहीं कोई चींटियाँ तो नहीं लग रही हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि इसमें चींटियाँ भी लग जाती हैं।
तो देखिए, एक महीने के बाद इसकी अब रस्सी को हम हटा रहे हैं जो बांधे हुए थे। अगर आपको लगे कि बीच में इसमें मॉइस्चर कम है तो आप एक तरफ से पॉलीथीन को खोल के उसमें पानी का हल्का सा छिड़काव कर सकते हैं। तो चलिए पॉलीथीन को भी हम हटा ले रहे हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि कितने अच्छे से इसमें रूट आ गई है। तो इतनी अच्छे से रूट भी आ गई है, हमारा एक पौधा बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम कट कर लेंगे और फिर इसको हम लगाएंगे। तो air layering किस मौसम में करनी चाहिए, आइए जान लेते हैं। अगर आप air layering करने जा रहे हैं तो इसके लिए बारिश का मौसम बहुत ही अच्छा होता है। आप सर्दियों के मौसम में कर सकते हैं। गर्मियों के मौसम में इसको करने से थोड़ा प्रॉब्लम होती है क्योंकि जो टेम्परेचर होता है बहुत हाई होता है और जब रूट निकलती है तो रूट ख़राब होने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं। वैसे रूट आ जाती है लेकिन रूट जो होती है ये जब ऊपर बाहर निकलती है तो ये ख़राब होने लगती है। तो आप जब air layering कर दें तो बारिश के मौसम में करें, सर्दियों के मौसम में करें, गर्मियों के मौसम में air layering करने से बचें। तो एक नया पौधा बन के तैयार हो गया है। तो अब इसको हम लगाएंगे। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इस प्लांट में कितने अच्छे से फूल भी खिला हुआ है। और ये दो प्लांट हम बना लिए हैं air layering करके। दो ब्रांच में हम air layering किए हुए थे, जो हमारा दो पौधा बन के तैयार हो गया है। अब इसको हम लगाते हैं। आइए देखते हैं किस तरह से लगाया जाता है।
अब इस पौधे को हम लगाएंगे। तो यहाँ पर एक हम गमले को लिए हैं जिसमें पहले नीचे कंकड़ रख देंगे, फिर सॉइल मिक्सचर डालेंगे। सॉइल मिक्सचर हम पहले से तैयार करके रखे हुए थे। इसमें 50% नॉर्मल गार्डन सॉइल, 25% कोकोपीट और 25% काउडंग कंपोस्ट को मिक्स करके अच्छे से रख लिए थे। अब इस प्लांट को हम लगा देंगे यहाँ पर। जब इसकी रूट अच्छे से फैल जाएगी तब इसको हम बड़े गमले में लगा देंगे। अभी के लिए यहाँ पर हम एक छोटे से ही गमले में लगा रहे हैं। आप चाहे तो इसको डायरेक्ट बड़े गमले में लगा सकते हैं, आपकी पसंद। तो अब इसको अच्छे से सॉइल ऊपर से भी डाल देंगे, रूट ना दिखाई पड़े, और पानी को हम डालकर इसको सेमी साइड में रखेंगे एक से दो दिन के लिए। जब ये अच्छे से इसकी पत्तियाँ बिल्कुल टाइट हो जाएंगी, क्योंकि एक बार इसको हम डाल से अलग किए हैं तो अगर डायरेक्ट धूप में रखेंगे तो इनकी पत्तियाँ मुरझा जाती हैं। तो इसीलिए एक से दो दिन के लिए सेमी शेड में रखेंगे, फिर इनको हम डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। इस चैनल पर इसी तरह की gardening से संबंधित वीडियो आती रहती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं किसी एक और नई वीडियो में।